हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आप सभी का मेरे नए ब्लॉग में स्वागत है, Mamtasinghvlog में। और आज है दिन बुधवार, सुबह का दस बज रहा है। तो आज जल्दी काम मेरा हो गया है, मैंने सारा काम कर लिया है, सुबह का नाश्ता वास्ता भी कर लिया है। और सोनी भी स्कूल गई है, मेरे हस्बैंड भी काम में चले गए। और अभी मैं और ईशान यहाँ पे घर पे हैं, तो अभी काम स्टार्ट करूँगी। और आज मैं सोची कुछ साफ़ सफाई कर लूँ, तो देखती हूँ पहले कपड़े डुबो के रखी हूँ, वो पहले धो लूँ और उसके बाद किचन का काम कर लूँ, बर्तन वर्तन धोना है। ये देखिए मेरे ईशान को गोरिल्ला। तो ये मेरा गोरिल्ला कुछ कुछ परेशान करते रहता है। तो वही मैं साफ़ सफाई करना करने की सोच रही हूँ, सोच रही हूँ कि टाइम मिलेगा तो करूँगी, क्योंकि अभी तो मेरा सिलाई भी आ गया है, तो सिलाई भी करना ज़रूरी होता है, तो बहुत टाइम निकाल के करना पड़ता है, क्या टाइम में कौन सा चीज़ करूँ। तो दिन भर में तो घर का काम, किचन का काम, ये सब मैं करती हूँ, पर शाम को सिलाई करती हूँ और उसी बीच में मैं थोड़ा थोड़ा वीडियो भी बना लेती हूँ। <laughs> तो उसे भी एडिट करने में एक घंटा मेरा समय जाता है। तो वो मैं दो बजे का टाइम रखती हूँ, दो बजे मैं सारा वीडियो एडिट करती हूँ और पाँच एक दो घंटा लग ही जाता है। तो वही सब पूरा दिन भर में इसी सब में बिजी रहती हूँ। तो वही सोच रही थी आज साफ़ सफाई करूँ मैं इस, इसको, बेड को और वो सोफ़ा को, सबको मुझे पोंछना है, क्योंकि घर बंद होते हुए भी धूल धूल बहुत ही धूल आते हैं यहाँ पे, हवा चल रही है ना, तो इसलिए धूल धूल हो गया है। तो वही सब मुझे अच्छे से पोंछना है। बहुत दिन से सोच रही थी कि पोंछूँ, पर टाइम ही नहीं मिल रहा था, तो आज देखती हूँ टाइम मिलता है।
तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैं कपड़े सुखाती हूँ। यहाँ पर बहुत ही अच्छे से सूख जाती है क्योंकि यहाँ पे हवा चलती है, धूप तो नहीं होती है पर हवा से भी सूख जाती है। और दाफी तो सुबह ही कपड़ा धो के चली गई, तो ये मेरा कपड़ा था जो मैं रोज़ नहाती हूँ तो रोज़ निकलते हैं, तो साफ़ ही रहता है तो मैं धो लेती हूँ। और यहाँ पे मैं बर्तन धोने के लिए भी आ गई हूँ, तो ये भी धो लूँ।
तो फ्रेंड्स कपड़े भी धो लिए, सुखा भी दिया है और बर्तन भी धो लिया है। और अब खाना बनाने जा रही हूँ। तो खाना में आज मेरे हस्बैंड बोले हैं सहजन की सब्ज़ी बनाओ, तो आज वही सब्ज़ी बनाऊँगी सहजन की, और दाल चावल तो बना ही है। <laughs> तो चलिए बनाते हैं।
तो फ्रेंड्स खाना बनाने से पहले हमेशा की तरह साफ़ सफाई किया जाए। तो यहाँ पर साफ़ सफाई होने के बाद मैं खाना बनाऊँगी, क्योंकि सुबह सुबह नाश्ता बनता है तो थोड़ा बहुत तो गंदा हो ही जाता है स्लैब और गैस, तो ये सब साफ़ कर लूँ। उसके बाद फिर मैं बैठाऊँगी दाल और फिर सब्ज़ी बनाऊँगी। तो ये मैंने कुकर में पानी ले लिया है और इसमें दाल बैठा दूँगी।
तो दाल तो चढ़ा दिया है, अब सब्ज़ी के बारी। तो सब्ज़ी काटने में तो बहुत टाइम लगेंगे, पहले आलू छील लूँ, उसके बाद ये सहजन को छीलूँगी। और सहजन छीलने में बहुत टाइम लगता है और ये तो सूख ही गया है, सूख इसलिए उतना अच्छा सा नहीं छिल रहा है। तो इसको टाइम लगेगा, पर कोई बात नहीं, छिलना तो पड़ेगा ही क्योंकि बनाना है। तो ये सब्ज़ी मैंने छौंक दिया है और दाल भी बन चुकी है। तो अब मैं ये टाइम है थोड़ा सा सोफ़ा साफ़ कर दूँ। तो ये सोफ़ा को बहुत गंदा हो गया था क्योंकि जब से बना है तब से एक बार भी मैंने साफ़ नहीं किया है। तो इसलिए मैं सोची कि थोड़ा आज टाइम मिला है, मैं साफ़ कर दूँ इसे। और मैंने surf से भिगो भिगो के एकदम पानी उसका निचोड़ के फिर उसके बाद पोंछ रही हूँ कि ड्राई ही रहे, ज़्यादा भीगे ना। उसके बाद फिर मैं साफ़ पानी से इसी तरह से निचोड़ के पानी उसके बाद पोंछ दूँगी। तो जितने भी ऊपर ऊपर के धूल वूल जो जो दाग वाग क्या क्या लग गया है तो वो साफ़ हो जाएगा। क्योंकि मेरे ईशान को सर्दी हुआ था तो इसी में, और ये देखिए पानी इतना गंदा निकला है और फिर से मैंने साफ़ पानी ले लिया है तो अब मैं इसे फिर से पोंछूँगी। तो वही मैं बोल रही थी कि ईशान को तो जब सर्दी हुआ था तो इसी में नाक भी पोंछ दिया था वो। तो वो दिखने में वाइट वाइट बहुत ही गंदा लग रहा था तो इसको इस तरह से मैं पोंछ दे रही हूँ तो साफ़ भी हो गया। और कितने दिन से सोचा वाला काम भी मेरा पूरा हो गया <laughs> कि साफ़ करना है, साफ़ करना है। रोज़ सोचती हूँ पर यही होता है कि हम काम को टालते रहते हैं कि आज नहीं कल करूँगी, चलो कल नहीं टाइम मिला परसों करेंगे। तो इस तरह से कितने दिन निकल जाते हैं। तो इसलिए जब सोचो उसी समय कर लेना ही चाहिए, वही बेटर रहता है। तो ये मैंने पोंछ लिया है और अब इसको ये देखिए तभी गंदा निकला है।
तो ये देखिए फ्रेंड्स साफ़ हो गया है। पहले surf से साफ़ किया मैंने इसको, एकदम ड्राई करके कपड़े को, ऊपर ऊपर का धूल जितना भी था सब साफ़ हो गया है। और अब इसमें थोड़ी देर में सूख जाएगा ये हवा से, फिर उसके बाद इसमें कवर लगा दूँगी। तो इस तरह से तौली से थोड़ा थोड़ा पानी जो है वो सब ड्राई हो जाएगा। इसको बिछा के रखी हूँ मैं, फिर यहाँ का सूख जाएगा तो थोड़ा वहाँ भी कर दूँगी मैं चारों तरफ।
तो फ्रेंड्स थोड़ा थोड़ा मुझे भीगा लगा इसे मैं छुई तो इसलिए मैं सोची कि इसे टॉवल से भी पोंछ देती हूँ, जो जो थोड़ा थोड़ा पानी रह गया है वो साफ़ हो जाएगा। और ये स्वेट फैब्रिक से बनाए हैं मेरे हस्बैंड, तो इसलिए इसमें थोड़ा थोड़ा पानी चला ही जाएगा, तो इसलिए मैं टॉवल से इसे पोंछ रही हूँ, साफ़ कर रही हूँ।
तो फ्रेंड्स इस पर बैठ भी सकते हैं, सूख गया है ये, एकदम भीगा नहीं है ये देखिए, तो एकदम साफ़ हो गया है। बहुत ही क्या क्या लगा हुआ था इस पर। तो अब मैं इसमें sofa कवर बिछाऊंगी तो गंदा कम होगा। जब से बनाया तब से गंदा ही हो रहा है, इसके ऊपर इंसान खेलते रहता है, क्या क्या गिराते रहता है, चिप्स उप्स क्या क्या, तो वो सब साफ़ हो गया है एकदम।
खाए क्या खाना?
बारै बजे भएको छ।
चलो। फ्रेंड्स सभी जाएँगे खाना खाने, टाइम हो गया है। ये देखिए खाना भी निकाल दी हूँ और मेरे हस्बैंड को भी दे दूँगी और ईशान और मैं एक ही में खा लेंगे, तो इसलिए मैंने ज़्यादा भात लिया है। तो चलते हैं खाने खाना। ईशान आओ आओ, आ जाओ आ जाओ जल्दी जल्दी रखो हैं। तो फ्रेंड्स खाना वाना हो गया है, अब जा रही हूँ किचन साफ़ करने। सब बर्तन खाली कर करके धो दूँगी और फिर किचन साफ़ हो जाएगा, उसके बाद मैं ये सब साफ़ करूँगी अभी, फिर रेस्ट करूँगी।
तो फिर आ गई हूँ मैं किचन में, और किचन में ये सब सारे जितने भी दाल बचे हुए हैं, सब्ज़ी बची हुई है, तो इसे मैं छोटे छोटे बर्तन में निकाल के और इसे धो दूँगी। ये कढ़ाई भी खाली कर दिया है मैंने और दाल की भगोने भी खाली कर दिया है। और फिर ऐसे गैस और स्लैब सब साफ़ कर रही हूँ। ये तो मैं दो तीन बार तो कर ही लेती हूँ, सुबह, दिन में और रात में, तो इसलिए साफ़ रहता है। और यहाँ पे मैं बर्तन भी धो लूँ, फिर उसके बाद नीचे जो बाथरूम है वो भी मैं साफ़ करूँगी, क्योंकि छींटे पड़े रहते हैं तो अच्छा नहीं लगता है, तो भी साफ़ कर दूँगी। उसके बाद झाड़ू वाड़ू किचन में करके फिर किचन का काम ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद मैं फिर साफ़ सफाई करूँगी। तो आज का दिन मेरा बहुत ही अच्छा गया, क्योंकि जो सोचा था सफाई करने के लिए तो वो आज मैंने सब साफ़ कर दिया है, क्योंकि कभी-कभी मैं बहुत सुस्ती करती हूँ और काम को टालते रहती हूँ, तो इसलिए आज मैंने सारा काम कर ही दिया। और साफ़ सफाई तो आप हफ्ते में करना ही पड़ता है, या आप लोगों को, हम लोगों को, जो भी हो। और ये देखिए फ्रेंड्स पूरा गंदा पड़ा है और यहाँ पे नेल पेंट भी लगा दिया है ईशान ने। तो किचन का काम पूरा ख़त्म कर दिया है मैंने और अब मैं आ गई हूँ बेडरूम में। तो बेडरूम में ये सोफ़ा जो है ये रेक्सिन का है और इस पर बैठे बैठे वो अजीब सा चिपचिपा सा हो गया है, क्योंकि हाथ वाथ लगते रहते हैं, खाना वाना हम लोग यहीं पे खाते हैं तो गंदा तो हो ही जाता है और धूल भी उड़ उड़ के आ जाते हैं पता नहीं कहाँ कहाँ से। तो ये इसी में मैं पोंछ दूँगी और बेड को बेड को भी सफ़ा करूँगी। तो साफ़ करने के बाद बहुत ही शांति और सुकून मिलती है कि हाँ मैंने साफ़ कर दिया है और सब साफ़ हो गया है। तो घर में सामान जितने भी होते हैं उसकी साफ़ सफाई की भी ज़िम्मेदारी हमारी ही होती है। हम क्योंकि घर में रहते हैं, हमें दिखता है कहाँ गंदा हुआ है कहाँ नहीं है। और जब साफ़ करने चलते हैं तो बहुत सारा गंदा दिखाई देने लगता है, ये भी गंदा है इसे भी साफ़ कर दो, ये भी गंदा है ये भी, इसे भी साफ़ कर दो। तो इस तरह से हम लोग दिन भर अपना काम निपटाते रहते हैं।
तो फ्रेंड्स ये सब साफ़ हो गया है, अब बेड की बारी है तो पिलो सब हटा रही हूँ और उसको फोल्ड कर दूँगी उतनी दूर जहाँ तो पानी गिरेगा। तो थोड़ा बहुत तो गिर जाएँगे एक दो बूंद तो इसलिए मैंने हटा दिया है वहाँ का। और ये सब पोंछ रही हूँ पहले surf से, फिर उसके बाद साफ़ पानी से पोंछ दूँगी तो साफ़ हो जाएगा, क्योंकि सर रखते रखते थोड़ा थोड़ा तो गंदा हो ही जाता है। इसे देखने में नहीं लगता है कि गंदा है, पर सामने से देखेंगे तो गंदा दिखेगा। और फ्रेंड्स ये बेड और सोफ़ा दोनों मेरे हस्बैंड ही बनाए हैं, पिछले ब्लॉग में सब मैं डाली हूँ कैसे बनाए हैं। तो फ्रेंड्स मेरे हस्बैंड की वजह से मेरी सारी ड्रीम पूरी होती है, क्योंकि जो मैं सोचती हूँ वो कर ही देते हैं और मुझे बहुत ही अच्छा लगता है।
तो ये देखिए फ्रेंड्स साफ़ हो गया है एकदम। और यहाँ पे नेल पेंट लगा हुआ था जो ईशान लगाया था यहाँ पे, तो वो भी साफ़ हो गया है। और ये रेक्सिन है तो ये भीगने का कोई चांस नहीं है, इसके ऊपर ही सूख जाते हैं, ये देखिए। और ये भी रेक्सिन है तो ये भी सूख गया है फट से। तो बेड भी पोंछ दिया, ये भी पोंछ दिया, सब साफ़ हो गया है एकदम। और किसी दिन ड्रेसिंग टेबल और ये अलमीरा पोंछूँगी, साफ़ करूँगी। कुछ ना कुछ घर में लगा ही रहता है साफ़ सफाई। तो फ्रेंड्स ये वीडियो बस यहीं तक, और वीडियो को मैं एडिट करूँगी और अपलोड में डालूँगी, उसमें भी टाइम लगता है। तो यही टाइम है मैं जो अपलोड करती हूँ वीडियो। अभी ढाई बज रहा है तो आज जल्दी काम हो गया मेरा, तो इसलिए मैं सोची कि अब वीडियो का यहीं पे एंड करती हूँ और थोड़ा सा रेस्ट करूँ। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको कैसा लगा, अच्छा लगे तो लाइक शेयर और कमेंट जरूर करिएगा, और जो लोग नए हैं सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरे चैनल को। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।